तो इरनस का आपने देख लिया कि किस तरीके से काम कर रहा है, सारी कंडीशंस देख ली, ठीक है। Restricted services, standard services, standard services सामान्य होंगी, ठीक है, और ये सामान्य लोगों को ही मिल पाएंगी। रिस्ट्रिक्टेड सर्विसेज इंक्रिप्टेड फॉर्म में होंगी, कोडेड फॉर्म में होंगी, वो सिर्फ आर्मी को मिलेंगी। तो ये हमारा नेविगेशन सैटेलाइट्स थे। पूरी दुनिया जितने भी नेविगेशन सैटेलाइट्स सिस्टम काम कर रहे हैं उन सब के बारे में हम लोगों ने यहाँ पर बात की। अब ये सारे सैटेलाइट हम लोगों ने देख लिया, टेलीकम्युनिकेशन सैटेलाइट हम लोगों ने देख लिया, रिमोट सेंसिंग हम लोगों ने देख लिया, वेदर हम लोगों ने देख लिया, नेविगेशन, ठीक है। एस्ट्रोसैट जो बचा है उसे हम लोग लास्ट में मिशंस में बताएंगे। तो सारे हम लोगों ने सैटेलाइट्स कैसे काम करते हैं सब देख लिए। अब हम लोग बात करेंगे किसके बारे में, हम लोग बात करेंगे आपके Launch Vehicles, प्रक्षेपण यान। तो हेडिंग डाल लीजिए, लॉन्च व्हीकल या प्रक्षेपण यान, लॉन्च व्हीकल या प्रक्षेपण यान, लॉन्च व्हीकल या प्रक्षेपण यान, प्रक्षेपण यान। तो ये जो प्रक्षेपण यान का मतलब क्या होता है कि सैटेलाइट्स तो हम लोगों ने देख लिया कि कैसे सैटेलाइट्स होता है, उसके अंदर क्या-क्या चीजें मौजूद होती हैं। अब सैटेलाइट्स के को ऑर्बिट में भेजना है, तो ऑर्बिट में भेजने के लिए आपको किसकी जरूरत होती है, रॉकेट्स की। तो उसे रॉकेट के सहारे से भेजा जाता है, प्रक्षेपण यानों के सहारे से भेजा जाता है। तो प्रक्षेपण यानों, यान जो हमारे भारत के पास हैं तीन तरीके के हैं। एक का नाम pslv के है, एक का नाम gslv है और तीसरे का नाम आरएलवी है जो अभी बनाया जा रहा है। तो polar satellite launch vehicle, geostationary satellite, geosynchronous satellite launch vehicle और रीयूजेबल Launch Vehicle, ये तीन तरीके के यान भारत के पास मौजूद हैं। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे pslv, कहते हैं ना pslv से भेजा गया, देखते होंगे ना, सुनते होंगे ये सब बातें। तो कभी-कभी न्यूज़पेपर ऊपर जब पढ़ते होंगे, जब मौका मिल जाता होगा कभी दो चार महीने में, तो किसी यार मैगजीन वैगजीन, तो उसमें सुनाई पड़ता होगा ना pslv से भेजा गया, तो समझ में आया pslv क्या है, gslv से भेजा गया, क्यों pslv से ही भेजा गया, क्यों gslv से नहीं भेजा गया, ये सब बहुत कंफ्यूजन रहता है। तो ये सब बातें हम लोग आज बिल्कुल क्लियर कर लेंगे, ठीक है। ये सारी चीजें कि pslv क्यों यूज किया जाता है, gslv क्यों यूज किया जाता है, किस कंडीशन में pslv, किस कंडीशन में gslv, ठीक है। तो ये सारी चीजें हम लोग डिटेल में देखेंगे। तो सबसे पहले pslv की हम लोग बात करेंगे। तो हेडिंग डाल लीजिए pslv polar satellite launch vehicle, polar satellite launch vehicle, polar satellite launch vehicle या ध्रुवीय उपग्रह प्रक्षेपण यान, ध्रुवीय उपग्रह प्रक्षेपण यान, ध्रुवीय उपग्रह प्रक्षेपण यान, ध्रुवीय उपग्रह प्रक्षेपण यान, polar satellite launch vehicle, polar satellite launch vehicle, ध्रुवीय उपग्रह प्रक्षेपण यान। क्लियर? ध्रुवीय उपग्रह प्रक्षेपण यान। तो इसके बारे में हम लोग देखते हैं। हम लोग किसको देख रहे हैं? pslv। तो नाम से ही पता चल रहा है कि pslv को किसके लिए बनाया गया? पोलर सैटेलाइट्स को लॉन्च करने के लिए, ध्रुवीय उपग्रहों को लॉन्च करने के लिए। ध्रुवीय उपग्रह कितने दूरी पर भेजे जाते हैं? 200 से 2000 किलोमीटर की ऊंचाई पर, याद है आपको? ठीक है, वेरी गुड। ठीक है, तो pslv, तो pslv की अगर बात करें तो pslv कुछ इस तरीके का रॉकेट होता है। इस तरीके का रॉकेट आप लोगों ने देखा होगा मौजूद होते हैं। ये टॉप जो ये आपका ट्रायंगल टाइप का बना हुआ है, ये जो ऊपर वाला पार्ट होता है, रॉकेट तो सबने देखा होगा ना, ठीक है। तो रॉकेट का जो ऊपरी हिस्सा होता है यहीं पर आपके सैटेलाइट्स को रखा जाता है। जितने भी सैटेलाइट्स होते हैं, सैटेलाइट्स होते हैं, ये सारे के सारे सैटेलाइट कहाँ रखे जाते हैं? ऊपरी भाग में, ठीक है, ऊपरी भाग में। ये पेलोड यहीं पर रखा जाता है, ठीक है, सारे सैटेलाइट यहीं पर रखे। मान लीजिए इस रॉकेट की वहन क्षमता 1500 किलोग्राम है, तो 1500 किलोग्राम का एक सैटेलाइट इसमें रख दीजिए, या 1500 किलोग्राम के पंद्रह पंद्रह किलोग्राम के 100 सैटेलाइट रख दीजिए, मर्जी आपकी। लेकिन 1500 किलोग्राम अगर इसकी वहन क्षमता 1500 किलोग्राम है तो 1500 किलोग्राम से ऊपर की ये सैटेलाइट को नहीं ले जा सकता। बात समझ में आ रही है? तो सारे सैटेलाइट कहाँ रखे जाते हैं? ऊपर की तरफ, ठीक है, यहाँ पर। फिर उसके बाद यहाँ पर कंट्रोल सिस्टम इसका होता है, यहीं से इसे कंट्रोल किया जाता है, पृथ्वी से इसको निर्देशित किया जाता है। और ये जो बड़ा सा भाग आप देखते हैं ये पूरा का पूरा होता है फ्यूल सिस्टम, ठीक है, फ्यूल सिस्टम यानी कि यहाँ पर क्या होता है, ईंधन रखा जाता है। तो pslv के अंदर दो तरीके के ईंधन यूज किए जाते हैं, समझ में आ रही बात? pslv के अंदर दो तरीके के ईंधन यूज किए जाते हैं, एक होता है सॉलिड यानी कि ठोस ईंधन, ठीक है, ठोस ईंधन, और दूसरा होता है लिक्विड यानी कि तरल ईंधन। दो तरीके के ईंधनों का उपयोग किया जाता है, सॉलिड ठोस ईंधन और लिक्विड तरल ईंधन। सॉलिड जो ईंधन इसमें यूज किया जाता है वो होता है S T P B, hydroxyl terminated polybutadiene, hydroxyl terminated polybutadiene, butadiene. और लिक्विड जो फ्यूल यूज किया जाता है वो U D M H, U D M H, unsymmetrical dimethyl hydrazine, unsymmetrical dimethyl hydrazine, ठीक है, अनसिमेट्रिकल। इसके अलावा एम एम एच, एक दूसरे तरीके का लिक्विड ईंधन भी यूज किया जाता है जिसका नाम होता है M M H, monomethyl, monomethyl hydrazine. तो ये ईंधन यूज किए जाते हैं किसके अंदर? रॉकेट्स के अंदर, ठीक है, यानी pslv के अंदर। अब एक बात समझ लीजिए कि इसके कई इंजन्स होते हैं, कुछ सॉलिड फ्यूल से चलते हैं, कुछ लिक्विड फ्यूल से चलते हैं। तो ऐसे हर एक इंजन को हम स्टेज बोलते हैं। तो न्यूज़पेपर अगर आपने अच्छे से पढ़ा होगा तो उसमें लिखा रहता है कि हमने pslv से भेजा जो कि फोर स्टेज रॉकेट है। अब समझ में आया स्टेज? स्टेज का मतलब ना, स्टेज का मतलब इंजन, ठीक है, और वो इंजन जिससे अगर सॉलिड स्टेज, इसका मतलब ये सॉलिड फ्यूल से ये इंजन चल रहा है, लिक्विड स्टेज यानी ये लिक्विड फ्यूल से चल रहा है। बात समझ में आ रही है? तो सबसे पहला जो स्टेज होती है, फर्स्ट स्टेज जो होती है इस pslv की, इसे फर्स्ट स्टेज बोलते हैं, यानी फर्स्ट इंजन जो लगा होता है वो चलता है किससे? सॉलिड फ्यूल से, यानी कि एस टी पी बी से। फिर इसके बाद आती है सेकेंड स्टेज। सेकेंड स्टेज चलती है लिक्विड फ्यूल से, और लिक्विड फ्यूल इसमें जो यूज किया जाता है वो है यू डी एम एच, ठीक है। फिर इसके बाद थर्ड स्टेज इसकी जो आती है, थर्ड स्टेज, वो थर्ड स्टेज आती है आपकी सॉलिड फ्यूल, फिर सॉलिड फ्यूल एस टी पी बी, ठीक है, यहाँ पे भी एस टी पी बी, यहाँ पर भी एस टी पी बी। और फिर फोर्थ स्टेज, आएगी वो आएगी लिक्विड फ्यूल्स की, और लिक्विड फ्यूल इसमें यूज किया जाता है एम एम एच। समझ में आ रही बात? तो S T solid liquid solid liquid, चार तरीके की स्टेजेस होती हैं, यानी चार तरीके के फ्यूल सिस्टम इसमें यूज किए जाते हैं। किसमें? pslv के अंदर। सबसे पहले सॉलिड, फिर लिक्विड, फिर सॉलिड, फिर लिक्विड, चार स्टेजेस इसमें यूज की जाती हैं। इतनी बात समझ में आ गई? पूरा रॉकेट का स्ट्रक्चर समझ में आ गया। ऊपर की तरफ क्या होगा, जो सैटेलाइट हम लोगों ने अभी तक कल से बनाया है ना, तो सारे सैटेलाइट ऊपर रखे जाएंगे, ठीक है। फिर उसके बाद कंट्रोल सिस्टम, फिर उसके बाद नीचे फ्यूल सिस्टम। फ्यूल सिस्टम कैसे होगा? चार स्टेजेस में। बिल्कुल बात क्लियर पीछे तक हंड्रेड परसेंट। अब मामला यह होता है कि जैसे लॉन्च किया जाता है सैटेलाइट को, तो सैटेलाइट को जब लॉन्च किया जाएगा तो सैटेलाइट, अक्सर हम लोग सोचते हैं कि रॉकेट गया और ऐसे गया और जाकर ऊपर लॉन्च कर दिया, ऐसा नहीं होता। होता यह है कि मान लीजिए कि इसको लॉन्च करना हुआ और ये फोर स्टेज रॉकेट है, ठीक है, फोर स्टेज रॉकेट, और इसको ऑर्बिट में लॉन्च करना हुआ, तो सबसे पहले फर्स्ट स्टेज इंजन को बर्न किया जाता है। फर्स्ट स्टेज इंजन बर्न होगा, सॉलिड इंजन बर्न आउट होगा, ये एक ऊंचाई पर पहुंच जाएगा, ठीक है। फिर उसके बाद फर्स्ट स्टेज इंजन का फ्यूल खत्म हो जाएगा और फर्स्ट स्टेज इंजन का फ्यूल खत्म होकर फर्स्ट स्टेज इंजन इससे सेपरेट होकर वापस पृथ्वी पर गिर पड़ेगा। समझ में आ रही बात? फिर उसके बाद second stage engine, liquid fuel वाला इंजन कंट्रोल्ड वे में जलाया जाएगा, ये आगे बढ़ेगा, एक ऊंचाई पर पहुंचेगा, फिर उसके बाद एक ऊंचाई पर पहुंचेगा, फिर सेकेंड स्टेज इंजन सेपरेट हो जाएगा और इसका फ्यूल खत्म हो जाएगा, ये भी वापस गिर जाएगा। फिर third stage engine burn out किया जाएगा, ये कहां पे पहुंचेगा? ऑर्बिट में। कहां पे पहुंच गया? ऑर्बिट में पहुंच गया। और थर्ड स्टेज इंजन इससे अलग होकर या तो गिर पड़ेगा या तो वहीं का कचरा बन जाएगा। बात समझ में आ रही है? फिर उसके बाद जब ऑर्बिट में पहुंच गया, ऑर्बिट में थर्ड स्टेज तक पहुंच जाएगा। अब ऑर्बिट में पहुंच गया तो ऑर्बिट में सैटेलाइट को घूमने के लिए एक निश्चित वेलोसिटी, निश्चित वेग चाहिए होता है, जो लगभग अठारह हजार से लेकर पच्चीस हजार किलोमीटर प्रति घंटे का होना चाहिए। अगर इससे कम हुआ तो सैटेलाइट क्या होगी, धीरे धीरे घूमते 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 पृथ्वी पर गिर पड़ेगी। तो हमें मिनिमम वेलोसिटी देनी पड़ती है। हर ऑर्बिट में एक अलग अलग वेलोसिटी होती है, जितना जितना नजदीक ऑर्बिट होगा उतनी ज्यादा वेलोसिटी हमें ज्यादा देनी पड़ेगी। तो हर ऑर्बिटल उसे बोलते हैं ऑर्बिटल वेलोसिटी या कक्षीय वेग, यानी सैटेलाइट को हमें क्या देना है, कक्षीय वेग देना है। अगर उससे कम वेग दिया ठीक है, उस कक्षा में जितना वेग चाहिए होता है अगर उससे कम वेग दिया तो क्या होगा, सैटेलाइट धीरे धीरे पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण से अट्रैक्ट होकर नीचे गिर पड़ेगा। तो हमें उतना वेग देना होता है, किसमें वेग देना होता है? अब वेग देना है चौबीस पच्चीस हजार किलोमीटर प्रति घंटे का, तो डेफिनेटली उसके लिए आपको क्या चाहिए, जबरदस्त तरीके की ऊर्जा चाहिए, पावर चाहिए। और ये पावर देने का काम कौन करता है, फोर्थ स्टेज, यानी फोर्थ स्टेज। तो finally fourth stage engine burnout होता है। जब फोर्थ स्टेज इंजन बर्नआउट होता है तो फाइनली ये फोर्थ स्टेज इंजन इस डिब्बे को, यानी कि ये जो बॉक्स है जिसके अंदर सैटेलाइट रखे हैं, इनको क्या प्रोवाइड कर देता है, कक्षीय वेग। क्या प्रोवाइड कर देता है, कक्षीय वेग। अब ये घूमता रहता है। अब इसमें मान लीजिए तीन सैटेलाइट रखे हुए हैं, एक एक उसमें मतलब जो ऊपर का बॉक्स है, अब इसमें से एक सैटेलाइट इजेक्ट हो जाता है, यानी उसको पुश कर दिया जाता है। अब जैसे आप ये बॉक्स घूम रहा है, ऊपर वाला भाग, ऊपर वाला जो इसका पोर्शन है, वो अगर पच्चीस हजार किलोमीटर की रफ्तार से घूम रहा है तो उसके अंदर रह के, जैसे हम लोग बस पे चलते हैं, अगर बस, बस साठ किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चल रही है तो इसका मतलब हम भी कितने किलोमीटर की रफ्तार से चल रहे हैं, साठ किलोमीटर। तो मतलब सैटेलाइट का अगर ये जो बॉक्स है, ऊपर वाला बॉक्स अगर पच्चीस हजार किलोमीटर की रफ्तार से घूम रहा है तो इसके अंदर सैटेलाइट भी पच्चीस हजार किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से घूम रहे हैं। तो क्या होता है, जब जहां पर जिस एंगल पर डिसाइड होता है कि इस एंगल पर हमें सैटेलाइट को बाहर भेजना है, यहां से सैटेलाइट को इजेक्ट कर दिया जाता है, निकाल दिया जाता है, यानी पुश कर दिया जाता है, और सैटेलाइट इससे बाहर निकलकर उसी वेग से घूमना स्टार्ट कर देता है। फिर ये आगे बढ़ा, आगे बढ़ने पर इसने दूसरा सैटेलाइट अपने से इजेक्ट किया, फिर उसके बाद आगे बढ़ने पर इसने तीसरा सैटेलाइट इसमें से इजेक्ट कर लिया। तो हर सैटेलाइट अपने अपने एंगल पर उसी वेग से क्या होते हैं, घूमना स्टार्ट कर देते हैं। और जो फोर्थ स्टेज होती है या ये जो बॉक्स होता है ये भी घूमता रहता है और फिर धीरे धीरे ये अंतरिक्ष का कचरा बन जाता है। बात समझ में आ रही है? अंतरिक्ष का कचरा बन जाता है, इसका यूज नहीं होता है। लेकिन हम लोग बहुत ज्यादा चालाक है, हम दुनिया के पहले कंट्री बने जो ये वही हम आम के आम गुठलियों के दाम भी निकाल लेते हैं। तो ये जो फोर्थ स्टेज था जिसमें जो हमारे लिए कचरा हो जाता था, उसको भी हमने जनवरी दो हज़ार उन्नीस में एक, एक सैटेलाइट Launch Vehicles भेजा, उसको भी उसमें थोड़े एक्सपेरिमेंट, उसमें कुछ इंस्ट्रूमेंट डालकर उसको भी एक्सपेरिमेंट में यूज कर लिया, कहा नहीं इसको खराब नहीं होने देंगे, ठीक है, समझ तो हमारे यहाँ तो सब्जियां बनाई जाती हैं, सब्जियां बनी और सब्जियों के छिलके से भी सब्जी बना ली जाती है। तो हम तो, हम तो वो उन देशों में शामिल हैं, तो हम इतने फोर्थ स्टेज को खराब होने देंगे, तो हमने कहा ना नहीं होने देंगे। और जनवरी में दुनिया के पहले देश बन गए, जनवरी दो हज़ार उन्नीस में पहले देश पूरी दुनिया के बने दो हज़ार उन्नीस, दो हज़ार बीस नहीं, जहां पर हमने फोर्थ स्टेज में छोटे से इंस्ट्रूमेंट लगा दिए थे और वो इंस्ट्रूमेंट भी घूमते हुए क्या करने लगे, हमें इंफॉर्मेशंस भेजना स्टार्ट कर गए। बात समझ, तो वो भी हम काम कर चुके हैं, ठीक है। तो बात समझ में आ रही है कि कैसे कैसे हुआ, ये अपने एंगल पर इजेक्ट हो गया, ये अपने एंगल पर, और सब अपने अपने एंगल पर इजेक्ट होकर घूमना स्टार्ट कर देते हैं। बात समझ में आई कैसे इसको लॉन्च किया जाता है? तो pslv से लॉन्चिंग कैसे होती है, बिल्कुल क्लियर हो गई, 100% पीछे क्लियर हो गई। तो समझ में आया। तो pslv क्या है, 4 स्टेज रॉकेट है, जिसमें हम फर्स्ट स्टेज में सॉलिड फ्यूल, सेकंड स्टेज में लिक्विड फ्यूल, थर्ड स्टेज में सॉलिड और फोर्थ स्टेज में लिक्विड फ्यूल का यूज करते हैं। इन्हें लॉन्च किया जाता है। लॉन्च करने पे फर्स्ट स्टेज इंजन इसको बूस्ट देता है, एक ऊंचाई पर पहुंचाता है। सेकंड स्टेज इंजन दूरी तय कराता है, थर्ड स्टेज इंजन इसको ऑर्बिट में पहुंचाता है, और फोर्थ स्टेज इंजन इसको क्या देता है, और सैटेलाइट्स को ऑर्बिटल वेलोसिटी या कक्षीय वेग प्रदान करता है, और उसी कक्षीय वेग से ये घूमना सैटेलाइट स्टार्ट कर देते हैं। कोई समस्या इसमें? बिल्कुल क्लियर कि कैसे निकलते हैं ये सारे सैटेलाइट। उनको डर है कहीं ऐसा ना हो जाए कि इन्होंने तो रॉकेट लॉन्च किया, उसको वापस पृथ्वी पर ही गिरा दिया, वापस पृथ्वी पर ही गिर जाए। गया ऐसे, मैं बना रहा हूं पैराबोलिक, और कुछ लोग जो हैं वो सीधे ऐसे सरफेस टू एयर मिसाइल। चलो तो हो गया ये। तो समझ में आ गया कि pslv का स्ट्रक्चर किस तरीके का होता है। pslv का स्ट्रक्चर किस तरीके का होगा। pslv जो है वो पोलर सैटेलाइट्स को लॉन्च करने के लिए बनाया गया, ठीक है। पोलर सैटेलाइट्स मतलब 200 से लेकर 2000 किलोमीटर तक की ऊंचाई पर इनको भेजने के लिए बनाया गया pslv को लॉन्च करने के लिए। 4 स्टेजेस रॉकेट रखी गई, ठीक है। 2 स्टेज में सॉलिड फ्यूल, 2 स्टेज में लिक्विड फ्यूल का यूज किया गया, ठीक है। सॉलिड में एसटीपीबी और लिक्विड में यूडीएमएच और एमएमएच फ्यूल्स का यूज किया गया। और ये ऊपर जाने के बाद क्या करती हैं, फोर्थ स्टेज रॉकेट क्या करता है, उसको ऑर्बिटल वेलोसिटी देता है, और जिससे क्या होता है कि आपके जो सैटेलाइट्स हैं वो ऑर्बिट में उसी वेग से घूमना स्टार्ट कर देते हैं। ऑर्बिटल वेलोसिटी यानी कक्षीय वेग से स्टार्ट कर देते हैं। इतनी बात समझ में आ गई? सबको समझ में आ गई? सही में समझ में आ रही कि नहीं? पीछे वाले भाई साहब समझ में आ गई? इधर समझ में आ गई 100%? अब बहुत समझदार हो तुम लोग, ये बातें इतनी आसानी समझ में नहीं आती हैं। तो आ गई बिल्कुल, चलो बहुत अच्छी बात है। झूठ मत बोलना, झूठ बोलने से नुकसान किसका होगा? तुम्हारा होगा, ठीक है। तो इसी वजह से मैं खुद ऑलरेडी 2-3-4 बार उसको समझाता हूं। क्यों? क्योंकि आपके दिमाग में वो चीजें बैठ जाएं। तो बिल्कुल क्लियर है। बीच में ये जो लड़कियां बैठी हुई हैं, ठीक है, हाँ तुम लोग मुस्कुराती रहा करो, अच्छा है मुस्कुराना।
ये लोग नहीं, माहौल वॉल नहीं बनता, लेकिन मुस्कुराने से कम से कम लगता है कि ठीक ठाक, मतलब समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है। पता लगा कुछ लोग घूरने लगते हैं उसी में, अच्छा मतलब उनकी तरफ देखो कि समझ में आ रहा है, तो पहले तो ऐसे ऐसे करते रहे, और जब समझ में आ रहा है तो और घूरने लगेंगे, तो उसके बाद फिर हिम्मत नहीं होती, भैया हो सकता है भाई गड़बड़। तो इसलिए मुस्कुरा के अगर समझ में आ रहा है तो मुस्कुरा के जवाब दीजिए, और नहीं आ रहा है तो वेरी गुड, आप पूछ लीजिए, फिर दोबारा बता दूंगा। हो गया ये। तो अब आगे बढ़े तो pslv को इस तरीके से बनाया गया। अच्छा क्यों मैं ऐसे कर रहा हूँ, अभी इसको और समझाना है तुम्हें। तो pslv पोलर सैटेलाइट को लॉन्च करने के लिए बनाया गया था, समझ में आ रही बात? तो पोलर सैटेलाइट को लॉन्च कर रहा था। अब जियोसिंक्रोनस सैटेलाइट को, जो कि 36,000 किलोमीटर की ऊंचाई पर भेजे जाने हैं इनको, तो 36,000 किलोमीटर की ऊंचाई पर भेजने के लिए जियोसिंक्रोनस सैटेलाइट Launch Vehicles हमने बनाना स्टार्ट किया, ठीक है, जो 36,000 किलोमीटर पर जाएगा। लेकिन समस्या आ गई, समझो इस बात को, समस्या इस बात की आ गई कि 36,000 किलोमीटर की ऊंचाई पर जाने के लिए आपको फोर्थ जो लास्ट स्टेज होता है रॉकेट में, उसमें एक ऐसा जबरदस्त इंजन चाहिए जो आपके सैटेलाइट को ऑर्बिटल वेलोसिटी सफिशिएंट अमाउंट में, मतलब ऑर्बिटल वेलोसिटी प्रोवाइड कर दे लास्ट स्टेज में। और ऐसा इंजन आपको बहुत शक्तिशाली इंजन की आवश्यकता है, और ऐसे शक्तिशाली इंजन जो है वो सॉलिड और लिक्विड से नहीं बने होते, बल्कि वो बने होते हैं क्रायोजेनिक से। सुना है क्रायोजेनिक इंजन के बारे में? तो क्रायोजेनिक इंजन जो होते हैं वो बहुत, उनको बनाना अपने आप में एक बहुत बड़ा, बहुत बड़ी टेक्निकल, मतलब कह सकते हैं ना, सुप्रीमेसी है। अगर तकनीकी रूप से आप बहुत जबरदस्त हैं, कोई देश बहुत शक्तिशाली है तकनीकी रूप से, तभी वो क्रायोजेनिक इंजन बना सकता है, ठीक है। क्रायोजेनिक इंजन क्या, क्यों मुश्किल होता है बनाना, वो अभी आगे हम लोग डिस्कस करेंगे। तो थर्ड लास्ट स्टेज में हमें क्या चाहिए होता है gslv को बनाने के लिए? Cryogenic engine. बात आपको समझ में आई? Cryogenic engine. और क्रायोजेनिक इंजन की टेक्निक जो है वो 90 के दशक में भारत के पास मौजूद नहीं थी, वो तकनीक नहीं थी भाई। सीधी सी बात, हम लोग अभी कोई बहुत हाई फाई कंट्री थोड़ी ना थे, अभी डेवलपिंग कंट्री थे, तो हमारे पास वो तकनीक अवेलेबल नहीं थी। तो क्या किया जाए सर, तो बड़ी मुश्किल हो गई। और हमें जी अगर और हमें अगर टेली, अब आपको देखना है कि जियो सिंक्रोनस सैटेलाइट अगर भेजने हैं, टेली कम्युनिकेशन सैटेलाइट भेजना है, दूरसंचार उपग्रह भेजना है, मौसमी उपग्रह भेजना है, तो डेफिनेटली आपको gslv की जरूरत पड़ेगी ही पड़ेगी। तो ये तकनीक हमारे पास नहीं थी, तो हम लोग क्या करते थे, पुराने सैटेलाइट्स को भेजने के लिए, यानी टेली कम्युनिकेशन सैटेलाइट को भेजने के लिए हम उधार का काम करते थे, यानी दूसरों की सपोर्ट से काम करते थे, ठीक है। रशिया अपना सैटेलाइट लेकर जा रहा है तो हम अपना एक थमा देते थे, हमारा भी वहीं बगल में डाल देगा।
समझ में आ रही बात? बगल में वहीं पर हमारा भी डाल देना, भाई जा रहे हो तो लेकर हमारा भी लेते जाओ, ठीक है। अमेरिका जा रहा है तो हमने उसको एक थमा दिया, फ्रांस जा रहा है तो उसको हमने थमा दिया, अपना काम ऐसे ही चल रहा था। लेकिन वो लोग उसके बदले में मोटा पैसा लेते थे, ऐसा फ्री में तो कोई काम नहीं करेगा ना, जो हमारे लिए काफी महंगा पड़ रहा था। याद रखना कि सैटेलाइट को भेजने में, बनाने में, रख रखाव में, भेजने में जो भी पैसा खर्च होता है उसमें साठ प्रतिशत पैसा, साठ प्रतिशत पैसा सिर्फ भेजने में खर्च होता है। तो भेजना सबसे मुश्किल काम है। सैटेलाइट तो कोई भी बना सकता है, लेकिन उसको भेजना सबसे मुश्किल काम है। सारे कंट्रीज के पास, हर कंट्री के पास सैटेलाइट भेजने की कैपेसिटी नहीं है, हमारे पास भी नहीं थी। तो हमें, हम, हमने क्या, किसकी मदद ली? हम, आप रशिया की, इसकी फ्रांस की, अमेरिका की, इन सब की हमने मदद ली और हम उनकी मदद से भेजने लगे। लेकिन वो मोटा पैसा वसूल कर रहे थे, हम बड़े परेशान हुए, पैसा भी नहीं है, लॉन्च व्हीकल भी नहीं है, क्रायोजेनिक इंजन बना नहीं सकते। तो हमने रशिया से डील की, रशिया से कहा देखो भाई तुम अपना क्रायोजेनिक इंजन की टेक्नोलॉजी हमें दे दो। सुनो पूरी बात अच्छे से सुनना, बड़ी अच्छी कहानी। तो क्रायोजेनिक इंजन की टेक्नोलॉजी कहा कि हमें दे दो, ठीक है। तो रशिया ने कहा ठीक है हम दे देंगे, कोई समस्या नहीं है, तुम मेरे दोस्त हो, मैं तुम्हें दो प्रोवाइड कर दूंगा। तो अपनी डील हो गई कि इतने इतने इंजन हम आपको देंगे और ये टेक्नोलॉजी ट्रांसफर कर देंगे। डीलिंग हो गई। लेकिन उसी वक्त अमेरिका और चाइना जैसे कंट्रीज ने इस पर विरोध दर्ज किया, क्योंकि क्रायोजेनिक इंजन, ध्यान से सुनिएगा, क्रायोजेनिक इंजन सिर्फ सैटेलाइट में ही नहीं यूज होता, तो इसमें सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल में यानी प्रक्षेपण यानों में ही नहीं यूज होता, बल्कि इसका उपयोग जो है वो मिसाइल बनाने में भी यूज किया जा सकता है। समझ में आ रही बात? तो क्रायोजेनिक इंजन का तो रशिया, अमेरिका, चाइना, इन सब ने विरोध इस बात पर दर्ज किया कि अगर क्रायोजेनिक टेक्नोलॉजी रशिया को, रशिया ने अगर इंडिया को दे दी तो इंडिया जो है वो क्रायोजेनिक इंजन की मदद से क्रूज मिसाइल्स को बनाना भी सीख जाएगा, और क्रूज मिसाइल अगर बनाने लगा तो ये हमारे लिए खतरनाक हो सकता है। तो एक ग्रुप था, उस ग्रुप का नाम था MTCR, missile technology control regime. तो मिसाइल टेक्नोलॉजी कंट्रोल रिजीम एक ग्रुप था, उस ग्रुप में वही मेंबर होते थे जो जिनके पास ये टेक्नोलॉजी मौजूद थी, या वो मेंबर शामिल किए जाते थे जो हमारे उनकी शर्तों पर, उन ग्रुप के मेंबर के शर्तों पर उस टेक्नोलॉजी वहां काम करते थे। तो हम, हम उस टेक्नो, उस एमटीसीआर ग्रुप के मेंबर कंट्री नहीं थे, तो हमें वो टेक्नोलॉजी ट्रांसफर नियम, नियम के अनुसार वो टेक्नोलॉजी हमें ट्रांसफर नहीं की जा सकती थी, क्योंकि हम एमटीसीआर के सदस्य देश नहीं थे। तो रशिया चाहकर भी हमें टेक्नोलॉजी ट्रांसफर नहीं कर सकता था। तो फाइनली क्या हुआ कि ये तो डील गड़बड़ हो गई। अमेरिका ने विरोध किया, चाइना मतलब बेइज्जती, भारत की बेइज्जती हुई एक हिसाब से, भाई हमको मिलने वाला था, हमारी डीलिंग हो चुकी थी रशिया से, लेकिन अमेरिका और चाइना वगैरह के विरोध ने हमें रशिया से इंजन, रशिया ने इंजन देने से मना कर दिया।
समझ में आ रही बात? तो ये समस्या हो गई। तो अब हमारे पास क्रायोजेनिक इंजन नहीं मिल रहा था, क्रायोजेनिक इंजन बनाने की टेक्नोलॉजी हमारे पास अवेलेबल नहीं थी, क्योंकि रशिया ने जो देने का वादा किया था वो पीछे हट गया। तो अब हम क्या करेंगे? तो इसके लिए हमने सोचा अब क्या किया जाए, फिर वही काम कर रहे थे, दूसरों की मदद से अपने सैटेलाइट को भेज रहे थे। समझ में आ रही बात? फिर जब बहुत परेशान हो गए, जैसे होता है ना हैरान परेशान, जब किसी को इतना प्रताड़ित कर लोगे तो फिर वो कुछ आइडिया निकालेगा। तो इंडिया ने कहा, कहा भारत के साइंटिस्ट जो थे, वैज्ञानिक थे, उन्होंने दिमाग लगाया। उन्होंने कहा यार बहुत हो चुका, अब अत्याचार बहुत हो चुका, अब हम कुछ जुगाड़ निकालते हैं। और भारत जुगाड़ टेक्नोलॉजी में महारथी है। तो उन्होंने कहा भाई अब हम इसको, हम इसको जुगाड़ निकालते हैं कुछ। उन्होंने कहा कैसे? कहते देखो भाई सीधी सी बात है वही कि अगर मुझे सैटेलाइट को, मतलब अगर मान लीजिए इनको, ये काफ़ी अच्छे हेल्दी साहब हैं, तो अगर ये इनको मैं यहाँ से वहाँ तक भेजना चाहूँ, eg classes जहाँ पे लिखा हुआ है, तो एक तरीका तो ये हो सकता है एक ज़बरदस्त धक्का मारूं ये पहुंच जाए, इतनी ताकत होनी चाहिए, यानी मेरे पास gslv हो। और दूसरा तरीका ये भी तो हो सकता है, जैसे कल हम लोगों ने जीटीओ वाला बताया था, एक जबरदस्त धक्का मारे ये घूमकर वहां पहुंच जाए और फिर इसको थोड़े छोटे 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 धक्के मारकर इनको कहां पहुंचा दें, कहां पे पहुंचाएं, जियो ऑर्बिट में पहुंचा दें। ये भी तो हो सकता है तरीका, धक्का मार टेक्नोलॉजी हो सकती है कि नहीं हो सकती, कल बताया था आपको। तो कहा गया कि ये सही है, थोड़ा कोशिश करते हैं। तो क्या किया गया, हमारे इसरो के वैज्ञानिकों ने किया क्या कि ये जो pslv था, इसी pslv में छोटे-छोटे रॉकेट लगा दिए, सॉलिड फ्यूल से भरे हुए रॉकेट लगा दिए, सॉलिड फ्यूल से भरे हुए रॉकेट ऐसे लगा दिए, और इन्हें कहा गया बूस्टर। क्या कहा गया? बूस्टर। बूस्टर यानी प्रणोदक, प्रणोदक लगा दिए गए। और कितने बूस्टर लगाए गए नंबर में? 6। किस, इसमें कौन सा फ्यूल था? एसटीपीबी यानी hydroxyl terminated polybutadiene solid fuel लगा दिए गए। बात समझ में आ रही है? अब जहां पर समझ में आ गया बात, अब इसको 6 बूस्टर के साथ इसको अरेंज कर दिया, इसमें 6 बूस्टर हमने छोटे-छोटे बूस्टर बांध दिए। इतनी बात समझ में आ गई? समझ में आ गई? अब हमने क्या किया, जब इन, हमको यहां से अभी तक यहां मान लो पहुंचना था और अब यहां तक जाना है, तो हमने क्या किया, ठीक है, हमने क्या किया, सबसे पहले सॉलिड फ्यूल बंद किया, सॉलिड फ्यूल बंद किया, ये कुछ ऊंचाई पर पहुंच गया। फिर हमने क्या किया, ठीक है, दो बूस्टर छोड़े, दो बूस्टर जलाए। जब बूस्टर जलाए तो फिर इसको पुश मिला, फिर ये आगे पहुंचा, ठीक है, फिर दो, दो बूस्टर पहुंचाए, फिर आगे पुश मिला, फिर बूस्टर जलाए, फिर पुश मिला, फिर लिक्विड इंजन बर्न आउट कर दिया, फिर सॉलिड इंजन, फिर सॉलिड इंजन, और फिर उसके बाद इसको ऐसे करते हुए धक्का मारते हुए हमने कहां पहुंचा दिया, जियो ऑर्बिट में पहुंचा दिया। बस समझ? तो पहले जीटीओ ऑर्बिट में डालकर धक्का मार मार के उसे हमने जीटीओ ऑर्बिट में, जीटीओ से जियो ऑर्बिट में पहुंचा दिया। और फिर ये काम करने वाले, आप बिलीव करिए, यानी कि pslv जैसे छोटे यान, pslv जैसे छोटे यान जिनकी ताकत 200 से 2000 किलोमीटर की थी, उसकी मदद से हमने 36,000 किलोमीटर की ऊंचाई पर अपना, अपना सैटेलाइट लॉन्च करके दिखाया, और ये दुनिया में पहली बार हुआ। ये भी इतिहास रचा गया। यानी हमने pslv, समझ रहे ना, pslv का एक वर्जन बना दिया और उस वर्जन से हम क्या करने लगे, जिसकी ताकत 200 से 2000 किलोमीटर थी, उसकी मदद से हमने दो छत्तीस हजार किलोमीटर तक की ऊंचाई पर सैटेलाइट को भेजना स्टार्ट कर दिया। ठीक है, दुनिया स्तब्ध रह गई, अरे ये ऐसा, ऐसा भी हो सकता है, कहना ऐसा हो नहीं सकता, हो गया, हमने कर लिया, तुम देखो। ठीक है, तो समझ में आया, धक्का समझ में आ गई। तो अब, अब हुआ तो ये pslv, तो पहले जो pslv बनाया गया था, समझिएगा, pslv जो बनाया गया था, pslv का पहला जो वर्जन था वो सीएवी वर्जन था, core alone version, core alone version. ठीक है, इससे क्या भेजा जा रहा था, पोलर सैटेलाइट को भेजा जाने लगा। इससे कौन से लॉन्च किए जाने लगे, प्रक्षेपित किए जाने लगे, पोलर सैटेलाइट को लॉन्च किया गया। ठीक है, पोलर सैटेलाइट को लॉन्च किया गया। दूसरा हमने जो ये वर्जन बनाया जी, pslv जी, जियो सिंक्रोनस वर्जन भी कह सकते हैं और जेनेरिक वर्जन भी बोल सकते हैं। इन्हें क्या बोला जा सकता है, pslv का जी वर्जन, यानी कि जेनेरिक वर्जन या जियो सिंक्रोनस वर्जन। ठीक है, तो ये जो जियो सिंक्रोनस या जेनेरिक वर्जन था, इसमें क्या लगाए, 6 बूस्टर्स लगाए। ठीक है, और इसकी मदद से हमने क्या लॉन्च किया, जियो सिंक्रोनस, सिंक्रोनस सैटेलाइट हमने इससे लॉन्च करना स्टार्ट कर दिया। तो पूरी दुनिया स्तब्ध रह गई, अरे वाह, ये दूसरा वर्जन आ गया pslv जी, और सब बधाई वही हुई बात है, तुम्हारा प्रीलिम्स गलती से निकल जाए मान लो, इतनी मेहनत ना हुई, अब पता लगे गलती से निकल जाए और लोग बधाई बधाई दें, तो कुछ लोग गलती से निकल जाएगा तो, तो एरोगेंट तो निकाले हैं, बहुत पढ़ते थे। ठीक है, और अगर जो लोग मेहनत से निकालते हैं उनके अंदर एरोगेंट नहीं होते, वो बहुत सौम्य हो जाते हैं, उनको लगता है अरे यार वही वाली बात मैंने जो कल बताई थी कि अभी बहुत सारा काम करना है। ये मंजिल मैंने कल क्या बताया था कि ये जो आपका IAS का एग्जाम है ये क्या हो सकता है, ये आपके माइलस्टोन हो सकता है, मील का पत्थर हो सकता है, लेकिन आपकी जिंदगी नहीं हो सकती। इसको उसी तरह से डील कीजिए और कामयाब हो जाइए। एक अल्लामा इकबाल साहब थे जिन्होंने सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा लिखा था। उन्होंने युवाओं से ही बोला था, एक शेर में बोला था, वो शेर मैं सुनाता हूँ कि, और हर जगह मैं वो बात बोलता हूँ युवाओं से कि सितारों के आगे जहां और भी हैं, सितारों के आगे जहां और भी हैं, अभी इश्क के इम्तिहान और भी हैं। ठीक है, यानी ये इश्क तुम्हारा फर्जी वाला इश्क नहीं जो तुम लोग पार्कों में करते रहते हो, वो वाला फिर इश्क नहीं। यहां पर इश्क कौन सी बात हो रही है? आपके, आपके एम से, आपके लक्ष्य से जो इश्क है। तो मतलब है सितारों के आगे जहां, और ये जो IAS का जो तुम सितारा देख रहे हो, इसके आगे भी जहां बहुत है। ठीक है, सितारों के आगे जहां और भी है, अभी इश्क के इम्तिहान और भी है, अभी बहुत कुछ करना है। छोटे मोटे लक्ष्यों के लिए तैयारी मत करो, बड़े लक्ष्य के लिए तैयारी करो। ये एग्जाम तो निकाल ही लेंगे यार, बहुत लोगों ने बहुत डराया, सारे एग्जाम अभी तक निकालते आए, ये भी निकाल कर ही दम लेंगे। समझ में आ रहा है? ये हमेशा इंस्पिरेशन रखा करो। तो मामला क्या हुआ कि तो अब क्योंकि मेहनती इंसान होगा तो हमेशा उसके लक्ष्य बड़े होंगे, जो इसको बाई चांस मिल गया वो तो फिर एरोगेंट हो जाएगा। इसलिए कुछ लोग पता लगा नीचे वाली पोस्ट पाए हैं, पता लगा भौकाल में इतना टाइट रहते हैं कि बात ही नहीं करते। और कुछ होते हैं जो अच्छा, जो अपर जो तो टॉप हंड्रेड पोस्ट वालों से अगर तुम बात करोगे तो बहुत हम्बल होते हैं, वो बहुत आराम से बहुत अच्छे से बात करेंगे, जो आप पूछेंगे बता देंगे, आपका फोन का जवाब भी दे देंगे, ठीक है सर। लेकिन जो छोटी मोटी पोस्ट पाए रहते हैं वो अपना मतलब अपने भौकाल में अपना टाइट रहते हैं, पूरा उनका अपना अलग तरीके का स्वैग रहता है, ठीक है। तो जितने जितनी बड़ी कामयाबी आपको मिलेगी उतना ही आप, आपके अंदर हम्बलनेस आनी चाहिए, आप उतने ही ज़्यादा सौम्य हो जाने चाहिए। तो मामला क्या हुआ कि हमारे इसरो ने तो भाई मेहनत की थी, बहुत कहा ठीक है, सब लोगों ने बधाई दी, बहुत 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 मुबारक हो, इतना बड़ा कामयाबी, बताओ दो सौ से दो हज़ार किलोमीटर वाले से आपने छत्तीस हज़ार किलोमीटर भेज दिया, कोई मामूली बात है क्या? नहीं, ठीक है। तो उन्होंने कहा चलो अच्छी बात है, आगे भी आप अच्छा काम करिए। कहना हाँ वो तो कर ही रहे हैं। तो कहना क्या कर रहे हैं मतलब? क्या कर इसलिए रहे हैं कि अगर यही जो छह बूस्टर हैं इसी में फ्यूल और बढ़ा दें हम, समझ में आई बात, फ्यूल और बढ़ा दें और पेलोड कम कर दें, पेलोड समझ रहे ना, पेलोड ये सैटेलाइट, सैटेलाइट और कम कर दें तो दूरी क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। तो और भी आगे सोचा जा सकता है कि मतलब, मतलब ये है कि हम एक सोच रहे हैं छत्तीस हजार तो जा ही चुके हैं, लगभग चार लाख किलोमीटर दूर चंद्रमा है, उसकी भी यात्रा कर लें, क्या दिक्कत है। तो अमेरिका वगैरह जो जिसने बेइज्जती की थी, तो देखो बेइज्जती का बदला ऐसे ही लेना है तुम लोगों को। जो लोग कहते हैं नहीं हो पाएगा तुमसे, तुमको ऐसे ही लेना है, बातों से नहीं, ठीक है, बल्कि अपने एक्ट से, अपनी हरकतों से, अपनी कामयाबी से। अच्छा तो मतलब तुम तुम्हारा दिमाग तो ठिकाने है, अमेरिका ने कहा तुम्हारा दिमाग तो ठिकाने है, चार लाख किलोमीटर तुम ऐसे चले जाओगे, मतलब छत्तीस हजार चलो चले गए, लेकिन चार लाख, हमारे पास एक से एक यान थे, एक से एक बेहतरीन यान थे, उसके बाद भी हम कई अटेम्प्ट के बाद चंद्रमा तक पहुंचे, और तुम्हारे पास ये छोटा सा यान है, इससे तुम चंद्रमा जाने के बारे में सोच रहे हो। बात तो सही कही। तो लेकिन देखो इसरो ने वही जवाब दिया जो तुम दिया करो। अगर कोई तुमसे कहा करे कि तुम, हमारे पास ये सुविधाएं, हमारे पास वो सुविधाएं थी, उसके पास ये सुविधाएं थी, लोग बोलते होंगे ना सुविधाएं थी लेकिन वो नहीं कर पाए तो तुम कैसे कर पाओगे, तो उनको वही जवाब दिया करो। उसने कहा देखो भाई, इसरो ने कहा नासा को कि देखो भाई तुम्हारे पास सारी सुविधाएं थी, तुम पहले अटेम्प्ट कह रहे हो कि हम एक बार में या बड़ी मुश्किलों से पहुंचे या नहीं जा पाए पहली बार में, तो तुम्हारे पास सारी सुविधाएं थी तो तुम नहीं कर पाए ना, सारी सुविधाएं थी, सारा पैसा था, सब कुछ था, तब भी तुम नहीं कर पाए, और मेरे पास कुछ नहीं है और हम भी नहीं कर पाएंगे, तो क्या बिगड़ जाएगा? समझो मानो क्या बिगड़ जाएगा भाई, खोने को हमारे पास है ही नहीं भाई। जब यहां पे आईआईटी और आईआईएम वाले जो है अपना हाथ, अपना लक आजमा रहे हैं, तो हम बीए बीएससी करके क्यों ना आजमाएं? उनके पास तो खोने को है, हमारे पास तो वो भी कुछ नहीं है, तो हम क्यों ना आजमाएं? हम आजमाएंगे। समझ में आ रही बात? क्या हम आजमाएंगे? क्या मतलब? क्या हाँ, लेकिन बात यह है कि तुम भी कुछ नहीं, तुम्हारे पास सारी सुविधाएं थी और तब तुम कुछ नहीं कर पाए, और मेरे पास कुछ नहीं है तब भी हम कुछ ना कर पाए, तो कुछ बिगड़ेगा? कोई पूछेगा क्या? कोई जानेगा ही नहीं। हाँ कभी हुआ था, ठीक है। लेकिन समस्या इस बात की है, इसरो ने नासा कैसे कहा, अगर कर लिया तो क्या होगा? <laughs> तब तो तुम्हारी फुल ऑन बेइज्जती कि तुम्हारे पास सारी सुविधाएं, तुम्हारे पास सारी सुविधाएं और नहीं कर पाए, और मेरे पास कुछ भी नहीं था, मैंने कर लिया। और अगर हम ट्राई नहीं करेंगे तो फिर तो मौका वो भी नहीं है, हमारे पास एक परसेंट भी वो मौका नहीं रहेगा, तो ट्राई तो हम करेंगे। क्या मतलब जिद कर लियो? क्या जिद नहीं, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट तैयार। और pslv का एक तीसरा वर्जन हमने बना लिया है, pslv का उसका नाम रखा है XL version, extra large version, PSLV extra large version. और इसमें भी हमने वही सिक्स बूस्टर लगाए हैं, ठीक है, बूस्टर्स लगाए हैं। और इसकी मदद से हमने क्या प्लान किया है, ठीक है, कि जीटीओ के अंदर भेजकर धीरे धीरे पुश करके हम किसको, आपके चंद्रयान वन को हम भेज कर दिखाएंगे, ठीक है। तो फाइनली चंद्रयान वन भेजने की तैयारी हो गई, इसी से ही दुनिया मना करती रही लेकिन हम तैयार हो गए। और फाइनली दो हज़ार आठ में, बिलीव करिए, ये भी एक बहुत बड़ा रिकॉर्ड है, ये ऐतिहासिक दिन रहा, 2008 में हमने pslv जिसकी ताकत 200 से लेकर 2000 किलोमीटर थी, उसको 4 लाख किलोमीटर दूर चंद्रमा की ऑर्बिट में सैटेलाइट, अपने सैटेलाइट को पहुंचा दिया। ये एक रिकॉर्ड था। तो आप सोचिए, कम कल्पना कीजिए। इसलिए मैं हमेशा बोलता हूं कि आपकी कैपेबिलिटी में कमी नहीं है। कैपेबिलिटी आपकी, आपकी क्षमताएं, आप अगर इरादे बुलंद कर लीजिए तो क्षमताएं तो अपरंपार हैं, बहुत बड़ा काम कर सकते हैं। हम अपने इरादे ही नहीं बना पाते और उन पर बिलीव ही नहीं कर पाते, और हम सोचते हैं हम अपने सपनों पर बिलीव नहीं कर पाते और सोचते हैं दूसरे हमारे सपनों पर बिलीव करें। पहले आपको तो बिलीव होना चाहिए। समझ में आ रही बात? और ये रिकॉर्ड हुआ, ये रिकॉर्ड ऑन, मतलब जरा सोचिए, 2000 से दो, 2000 किलोमीटर वाले को हमने 4 लाख, उसी की मदद से 4 लाख किलोमीटर तक पहुंचा दिया। पूरी दुनिया स्तब्ध रह गई, अरे वाह बहुत बढ़िया जबरदस्त। तो कहा वापस आ गए भाई यार चलो मुबारकबाद तो दे ही दे, मन तो नहीं कर रहा है लेकिन दे देते हैं, मन तो नहीं कर रहा लेकिन दे देते हैं। देने के लिए कुछ आया अमेरिका में, कहा, भाई मुबारक हो तुमने ऐसा काम कर लिया, ये है वो है बहुत बढ़िया। फिर वही वाली बात, हम लोग नॉर्मल ही रहे क्योंकि मेहनत की थी, हाँ ठीक है। तो उन्होंने कहा आप बहुत अच्छा किया तुमने, ठीक है, अब आगे क्या यार इतनी गर्मी नहीं लग रही है तो चार, ठीक है, क्या हुआ? तो अब मामला क्या हुआ कि उन्होंने कहा अच्छा तो अब ऐसा करें, तो कहें कि अब क्या किया जाए। तो उन्होंने कहा कि ठीक है, तो बहुत अच्छा तुमने किया, बेस्ट ऑफ लक और सब कुछ करके आगे बढ़े। तो उन्होंने कहा कि अब कुछ और भी करना है। कहें हाँ सोच रहे हैं। क्या क्या सोच रहे हो? क्या नहीं यही सोच रहे हैं, 4 लाख किलोमीटर तो भेज ही दिया है, एक सौ पच-, तो क्या है मतलब 150 मिलियन किलोमीटर दूर एक मंगल है, आप लोग जाते रहते हैं, आप लोग जाते रहते हैं, तो हम सोच रहे हैं हम भी ट्राई करें। उसने कहा दिमाग मत खराब करो अपनी, होता ना थोड़ा सा मतलब होता ना कि हाँ मतलब अपने उसमें रहो, ठीक है, हाँ लिमिट में रहो। तो उन्होंने कहा अच्छा, क्या लिमिट में ही है, उससे ऊपर नहीं जा रहे हैं। क्या ये बताओ इससे भेजोगे, दो हाँ खिलौने से भेजोगे? तो उन्होंने कहा हाँ। क्या हम लोग पहली बार में दुनिया के सिर्फ 3 देश गए हैं मंगल तक और मंगल की ऑर्बिट तक, और तीनों देश पहली बार में नहीं पहुंच पाए, और तुम सोच रहे हो ऐसे पहुंच जाओगे। तो उन्होंने वही वाली बात, तुम्हारे पास सारी सुविधाएं, तुम नहीं कर पाए और हम भी नहीं कर पाएंगे, तो क्या बिगड़ जाएगा? कुछ बिगड़ेगा? नहीं बिगड़ेगा। लेकिन प्रॉब्लम ये, अगर कर लिया तो तब तो ऐतिहासिक हो जाएगा, तब तो ये लिखा जाएगा कि भारत पहला देश बना जो पहले ही अटेम्प्ट में मंगल की ऑर्बिट में पहुंच गया, और तब तुम्हारे यान कोई पूछेगा नहीं, हमारा pslv दुनिया में जाना जाएगा। क्या तुमने सोच लिया? क्या सोच नहीं लिया, इरादा कर लिया, पक्का कर लिया, बांध दिया, जाने वाला है। तो क्या इतना पैसा तुम्हारी गवर्नमेंट दे पाएगी? हम लोग भेजते हैं पांच छह हजार करोड़ रुपए लगते हैं, तुम, तुम्हारी गवर्नमेंट इतनी औकात है तुम्हारी गवर्नमेंट की दे पाएगी? तो उन्होंने कहा कि नहीं दे पाएगी, कोई बात नहीं, हम कम पैसे में काम चलाएंगे। कितना पैसा दिया? साढ़े चार सौ करोड़। कि इतने में पहुंच जाएगा? क्या देखते हैं भाई, क्या अटेम्प्ट ही तो करना है, क्या भेजोगे? हंड्रेड परसेंट।